पुरुष और कक्रति एक है वो कभी प्रधक नहीं हो सकती शक्ति शिव के बिना अधूरी है और शिव त शक्ति के बिना शभ के समान है शिव शक्ति पुरुष पक्रति का संत्व तदेवन र्थ कारिसित होगा शरीर में यदि इस्त्रीत अत्मों की ओर जाने तो शरीर में जीव लाए शक्ति और शियुक की संपूर्ण और अस्यों को समझ लेगा बक्ती क्यान और तपस्या की पराकाश्टा जब क्यान के लिए शब्द पर्यात्वा उधारन रस्तुत करना अनिवारे हो जाता केवल आपके लिए ही नहीं अपे तो आपके मात्यम से समस्थ संसार को शिव और शक्ति की संयुक्ता से उन्हा अवगत कराना इस बसंग का उदेश था जो पूर नहुआ